English से रिलेटेड सभी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी क्लिक करें for more information.
Hello friends, ये वीडियो में हम बात करेंगे आपके जो Poetry होता है, Hornbill जो बुक, नई बुक आई नए सिलेबस की, Hornbill जो बुक है उसके पोएम का पार्ट वन, फर्स्ट पोएम का पार्ट वन हम पढ़ेंगे। पोएम का नाम है A Photograph. अगर आप चाहते हो कि आप Hornbill का जो, Hornbill का जो प्रोज वाला सेक्शन होता है वो सब की आप चैप्टर्स देखो, चैप्टर वन, चैप्टर टू, जो भी आपको देखना है, तो अभी आपको जो ऊपर लिंक दिख रहा है उस पर क्लिक करो, कोने में फोटोग्राफ जहाँ लिखा उसी के पास दिख रहा होगा आपको, वहाँ क्लिक करोगे आपको वो प्लेलिस्ट मिलेगा। प्लेलिस्ट में सारी वीडियोज़ हैं। धीरे धीरे वीडियोज़ मैं डाल रहा हूँ, तो अभी आपको कुछ मिलेंगी, फिर धीरे धीरे और टाइम बीतेगा तो आप वीडियो आपको वहाँ पे मिलती रहेंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं अब रियल वीडियो। इस वीडियो में सबसे पहले हम बात करेंगे वर्ड मीनिंग की, फिर बात करेंगे हिंदी एक्सप्लेनेशन की। अगर आपको डायरेक्ट हिंदी एक्सप्लेनेशन में जाना, जाना है तो वीडियो के डिटेल में जाएंगे तो आपको वो एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा। चलिए देखते हैं क्या है ये। पोएम वन है Poetry का। Poetry का नाम क्या है? A Photograph. इसको लिखा है शिरले टॉलसन ने लिखा है। पहला मतलब हम दो पार्ट में ये वीडियो देखेंगे। पहला पार्ट जो रहेगा वो द कार्डबोर्ड से लेकर ट्रांसिएंट फीट तक रहेगा, है ना। मतलब यहाँ तक के पैराग्राफ को हम डिस्कस करेंगे। पैराग्राफ तो नहीं बोल सकते, पैसेज हम बोल सकते हैं या पार्ट ऑफ द पोएम बोल सकते हैं। इसमें जो वर्ड लिखा हुआ क्या लिखा है? कार्डबोर्ड। कार्डबोर्ड मतलब दफ्ती, मतलब ना मोटी सी होती है जिसमें आप नॉर्मली आप देखते हो, आ, आप ऑनलाइन कोई भी चीज़ मंगाते हो तो वो कार्डबोर्ड के टाइप में आती है, तो उसको बोलते हैं दफ्ती, कागज़ की होती है। शो मतलब दिखता है, व्हेन मतलब कब, यहाँ मतलब जब भी हो सकता है कब भी हो सकता है, देखेंगे पोएम में क्या होता है। कज़िन मतलब चचेरे भाई बहन, चाहे चचेरे भाई बहन को हम क्या बोलते हैं? कज़िन बोलते हैं। पैडलिंग, पैडलिंग मतलब जो आप तैरते हो तो जब पैर आप मारते हो ना पैर, तो उसी को हम पैडलिंग करते हैं, अर्थात तैरना बोल सकते हो आप। फिर ईच मतलब से प्रत्येक बोलते हैं ना, प्रत्येक लोग, तो हम ईच मतलब प्रत्येक होता है, से प्रत्येक भी होता है, प्रत्येक केवल प्रत्येक आप लिखो तब भी हो जाएगा। होल्डिंग मतलब कोई चीज़ को आप पकड़े हुए हो। सम मतलब कुछ, सो मतलब इसलिए, बोलते हैं ना इसलिए मैं नहीं गया था, so that I didn't go there, इसलिए मैं वहाँ नहीं गया था। ऐसे स्टूड मतलब खड़ा था, स्टिल मतलब फिर भी, बोलते हैं ना फिर भी तुम्हें ये काम करना चाहिए, तो स्टिल। एक और स्टिल मतलब होता है, इसका मतलब होता है स्थिर, कोई चीज़ जो है वो स्थिर है, वो वहीं पर रुकी हुई है। फिर स्माइल मतलब मुस्कुराओ या मुस्कुराना, यह तो पता ही आपको। थ्रू मतलब किसी के माध्यम से, या केवल केवल आप से भी लिखोगे, जैसे मैं घर से, तो आप वो वाला भी से जो आता है वो भी लिख सकते हो। नॉर्मली के माध्यम से सबसे अच्छा तरीका होता है थ्रू का एक्सप्लेन करने के लिए। बिफोर मतलब कि किसी चीज़ से पहले, इससे पहले मतलब कोई भी चीज़ से पहले। विच मतलब यहाँ जो म-, मतलब है, विच का मतलब है जिसे, नॉर्मली विच क्वेश्चन पूछता है इसका मतलब होता है किसे, लेकिन यहाँ मतलब है जिसे। फिर लिखा अपीयर मतलब कोई चीज़ प्रकट होता है, कोई चीज़ दिखता है आपको तो बोलते हैं ये अपीयर हो गया, ये प्रकट हो गया। चेंज मतलब वो बदल गया, क्या हो गया वो बदला हुआ, बदला हुआ रूप या बदल गया, ऐसे बोलते हैं हम। फिर लेस मतलब कम, वॉश्ड मतलब कोई चीज़ धो, आप धो दिया आपने, तो बोला मैंने धो दिया तो वही धोया। टेरिबली बहुत ही खतरनाक तरीके से या बहुत भयानकता से। ट्रांजिएंट, ट्रांजिएंट बोलते हैं मतलब क्षणिक, मतलब कुछ समय के लिए। ट्रांजिएंट, ट्रांजिएंट हैप्पीनेस मतलब कुछ समय के लिए खुशी। फीट मतलब पैरों का पंजा, जो आपके पैरों का पंजा होता है उसको हम क्या कहते हैं, फीट कहते हैं। तो ये सब जो वर्ड होता है, ये सब वर्ड अभी हम देखेंगे। Poetry का जो पहला पोएम का पार्ट वन है वो देखेंगे एक्सप्लेनेशन, तो आपको क्लियर हो जाएगा। चलिए बुक है तो बुक खोल लीजिए, नहीं है तो कोई बात नहीं, आप वीडियो के डिटेल में भी जाकर इसका पीडीएफ ले सकते हैं। इस वीड-, इस चैप्टर का पीडीएफ मैं डाल दूंगा, ठीक है ना। चलिए अब देखते हैं एक्सप्लेनेशन। वीडियो क्वालिटी अच्छी कर लीजिएगा। तो दोस्तों हमें पढ़ना है A Photograph. A Photograph poem है जिसको लिखा है शिरले टॉल्सन ने। इसमें वो सिंपल लाइफ की स्टोरी मतलब बारे में बताती हैं कि कैसे लाइफ बदलता है, कैसे उसका जीवन बदलता है। तो क्या लिखा है अबाउट, तो पहले पोएट पढ़ते हैं कि वो कैसी थी, क्योंकि देखो पोएट के बारे में अगर आप थोड़ी जानकारी प्राप्त कर लोगे तो आपको ये फ़ायदा होता है, आपको पता चल जाता है कि पोएम किस टॉपिक पे हो सकता है या उसके अंदर कौन-कौन सी बातें शायद पोएट कह सकता है। अगर पोएट बहुत गरीब घर से है तो नॉर्मली वो ऐसा पोएम लिखता है जो गरीबों के लिए हो। पोएट अगर उदास रहता है या उसके साथ कुछ बुरा हुआ है तो नॉर्मली वो पोए उदास वाले पोएम लिखता है, है ना। तो इसीलिए सॉरी लिखा है the poet Shirley Toulson was a great poetess. यहाँ जो पोएट हैं, जो कवि हैं, वो कवि नहीं है, वो क्या है, कवित्री हैं। इसका नाम है शिरले टॉल्सन और वो बहुत, बहुत ही बड़ी, यहाँ ग्रेट मतलब बहुत बड़ी है, बहुत बड़ी वो कवित्री हैं। जर्नलिस्ट यानी कि वो पत्रकार भी थी। फेवरेट टीचर एंड एडिटर, वो कई लोगों की फेवरेट शिक्षिका भी थी और एडिटर अर्थात वो एडिट करती थी। इसका मतलब होता है कि वो, आ, इसे आप पेपर पढ़ते हैं ना, पेपर में जो फ्रंट पेज होता है तो उसको एडिट कौन करता है, वो ये करती थी कि भाई ये सब चीज़ें न्यूज़ में आनी चाहिए, ये न्यूज़पेपर में ये आना चाहिए, तो वो, वो करती थी। She was born on twentieth May nineteen twenty four in England. इनका जन्म इंग्लैंड में 20 मई 1924 ईस्वी को हुआ था, सॉरी हाँ 1924 ईस्वी को हुआ था। और first book was published in 1960। इनका पहला जो बुक पब्लिश हुआ, जो मा-, मार्केट में आया प्रदर्शनी करने के लिए, वो आया था 1960 में। फिर लिखा है she would practice sorry participate in school activities also. वो भाग भी लेती थी। किसमें भाग लेती थी? स्कूल एक्टिविटीज़। जो एक्टिविटीज़ स्कूल में होता था, मतलब जैसे स्पोर्ट एक्टिविटी हो गया, म्यूज़िक एक्टिविटी हो गया, और भी कोई फंक्शन एक्टिविटी हो गया, वो उसमें वो भाग लेती थी, उसमें वो काम करती थी। ठीक, अबाउट द पोएट समझ में आ गया। अब समझ में आ गया वो कैसी थी, उनका व्यवहार हल्का फुल्का समझ में आ गया। अब पढ़ते हैं अबाउट द पोएम। क्या लिखा है अबाउट द पोएम में? इन दिस पोएम मतलब इस कविता में, द पोएटेस कवि, कवि मतलब कवित्री कहेंगे, कवित्री has told us about human life. इस कविता में जो कवित्री हैं वो हमें ह्यूमन लाइफ मतलब स-, आ, मनुष्य के जीवन के बारे में थोड़ा सा बताती हैं। हाँ, it is short lived childhood slip into youth. इसमें वो बताती हैं कि एक छोटा सा जीवन बचपन से कैसे स्लिप हो जाता है, स्लिप मतलब आगे बढ़ जाता है यूथ में, मतलब वो बदल जाता है, बचपन से कैसे तुरंत बदल जाता है वो यूथ में। Youth slips into old age, और कैसे जो युवा है, अ, बचपन से बदल जाता है यूथ में, यानी युवा, युवावस्था में, और कैसे युवा बदल जाता है वृद्धावस्था में, यानी वृद्ध हो जाता है, है ना, ओल्ड एज मतलब वही मतलब है। Man become sad remembering the memories of the past. ध्यान दीजिएगा, मैन यहाँ यूज ये सिर्फ व्यक्तियों के लिए, मतलब केवल सिर्फ, सिर्फ आदमियों के लिए नहीं कहा गया, ये सबके लिए कहा गया, फीमेल मेल सबके लिए। मैन बिकम सैड, जो आदमी होते हैं वो दुखी हो जाते हैं, remembering the memories of the past, पुरानी यादों को लेकर वो दुखी हो जाते हैं। Now let us read about the poetess. चलो आप पोएटेस के बारे में अर्थात कवित्री के बारे में जानते हैं। Mother and find three stages of life, उनकी माँ के बारे में जानते हैं, और तीन जो स्टेज, जो तीन, अ, एक तरीके से जो तीन लेवल होते हैं, तीन, अ, चरण आते हैं, स्टेज मतलब चरण, वो हम देखेंगे जीवन के, पहले बचपन, फिर जवानी और फिर बुढ़ापा, है ना। तो ये माँ का देखेंगे, मतलब कवित्री अपनी माँ के बारे में बता रही है कि माँ का बचपन कैसा हो था, माँ की जवानी कैसी थी और माँ का बुढ़ापा कैसा है। ठीक, अब समझ में आ गया एकदम। अब हम चलते हैं द टेक्स्ट, अनुवाद सहित, जो मतलब इसमें हिंदी मीनिंग भी दिया है, तो लेकिन पहले हम English मीनिंग समझने की कोशिश करेंगे, फिर हिंदी समझने की कोशिश करेंगे। आपको अगर, अ, ये समझना है तो ज़रूर इसका पीडीएफ आपको आप चाहिए तो आप पीडीएफ आपको वीडियो के डिटेल में मिल जाएगा। अगर आपको नहीं मिल रहा है तो कमेंट बॉक्स में पूछेंगे तो मैं वहाँ पर भी आपको दे दूँगा, लेकिन नॉर्मली आपको वीडियो के डिटेल में मिल जाएगा आराम से। लिखा है the cardboard shows me how it was. Cardboard देखिए, यहाँ कार्डबोर्ड नॉर्मली होता है लकड़ी का जो, आ, मोटा वाला, मोटा लकड़ी मतलब सॉरी मोटा कागज़ होता है ना, उसको कार्डबोर्ड बोलते हैं। लेकिन यहाँ कार्डबोर्ड से मतलब है कि, आ, जैसे आप लोग फ्रेम लगाते हो ना, फ़ोटो, पुरानी फ़ोटो, अपने बचपन की फ़ोटो देखते होगे कि मम्मी के पापा के साथ आपकी एक फ़ोटो है, पुरानी फ़ोटो घर में रखी हुई है, तो फ्रेम करके कार्डबोर्ड से जैसे मतलब लग, पीछे लकड़ी का, आ, सॉरी पीछे कागज़ का, आ, वो फ्रेम है और आगे आपका, आ, फ़ोटो है, तो उससे उस कार्डबोर्ड का जिक्र किया जा रहा है। The cardboard shows me how it was.
ये कार्डबोर्ड अर्थात वो जो फोटो है वो मुझे दिखाता है, बताता है हाउ इट वॉज, कि वो कैसा था। अर्थात जो फोटो है, फोटो को देख कर मुझे लगता है कि पहले के लोग कैसे थे या क्या था। पहले लाइन का मतलब यही है। व्हेन, सेकेंड लाइन है, when the two girls cousin went paddling, paddling each one holding one of my mother's hand. लिखा है when the two girls cousin, जब दो मेरे कजिन मतलब चचेरी बहन, तो जब मेरी दो मतलब मेरी नहीं माँ की, जब मेरी माँ की दो चचेरी बहन वेंट पैडलिंग, पैडलिंग मतलब एक तरीके से मेरी माँ के साथ तै-, पानी में पैडल मार रहे थे अर्थात तैर रहे थे। Each one holding one of my mother's hand, और प्रत्येक ने मतलब दो ही महिलाएँ, दो ही लड़कियाँ थी, तो सिंपल है, एक ने एक हाथ पकड़ा होगा, एक ने एक हाथ पकड़ा होगा। Each one holding one of my mother's hand, सब प्रत्येक ने मेरी माँ का एक एक हाथ पकड़ा था। And she is the big girl, और वो बड़ी लड़की थी, सम ट्वेल्व ईयर्स और सो, बारह साल के लगभग होंगी, और सो मतलब लगभग। तो यहाँ कल जो पोएट्री पोएटेस हैं वो कल्पना कर रही हैं फ़ोटो देखकर कि जो फ़ोटो में दिख रहा है कि माँ है उनकी जो लगभग बारह साल की हैं और उनकी माँ की दो चचेरी बहन है जो उनको दोनों तरफ से पकड़े हुई हैं। अब समझ में आ गया यहाँ तक, फिर समझाते हैं। The cardboard shows me how it was, जो कार्डबोर्ड है मतलब जो फोटो है, कार्डबोर्ड मतलब वही कागज़ का ही होता है, लेकिन यहाँ मतलब है फ़ोटो से। तो जो फ़ोटो देख कर देखती हूँ तो मुझे ये पता चलता है कि कैसा होता होगा। ये पोइटेस कर रही है, कवित्री कह रही है। सेकंड लाइन में when the two cousin, two girls cutting cousin went paddling, जब मेरी दो, मतलब मेरी नहीं गलती हो गया, जब मेरी माँ की दो चचेरी बहन गई थी तैरने, each one holding one of my mother's hand, पर प्रत्येक ने मेरी माँ के हाथ को पकड़ा था। And she the big one, और वो जो बिग गर्ल थी मतलब वो सबसे बड़ी लड़की थी उनमें से, सम ट्वेल्व ईयर और सो, लगभग बारह साल की होंगी या और मतलब और भी हो सकती है, हमारा बारह तेरह मान लो, बारह साल तेरह साल की। अब चलते हैं हम पांचवी line. All three stood still to smile through their hair. All three stood, सब खड़ी थी, मतलब नॉर्मली आप सोचोगे आप नदी में या तालाब में तैरने गए हो तो फिर तालाब में आप नहा रहे, फिर आपको किसी ने बोला चलो फोटो खींचते हैं, तो आप तालाब के किनारे आते हो जहाँ पानी थोड़ा आपके कमर तक भरा होता है, फिर आप खड़े हो जाते हो, फिर फोटो खींच, फोटो खिंचवाते हो, खिंचवाते हो ना, वैसे ही। ऑल थ्री स्टूड स्टिल, तीनों जो थी मतलब मेरी माँ एक और मेरे दो, मतलब मेरी माँ की दो कज़िन बहनें, अर्थात तीन लोग स्टिल मतलब वो खड़ी थी, स्थिर थी, मतलब वो एकदम सीधा खड़ी थी। To smile through their hair, अपने बालों से मुस्कुराने के लिए, अर्थात वो अपने बालों से मुस्कुरा रही थी और वो तीनों खड़ी थी। किस लिए खड़ी थी?
फ़ोटो लेने के लिए। तो फ़ोटो कौन ले रहा था? At the uncle with the camera. तो वो आ, अंकल को देखकर, मतलब चाचा को देखकर, मतलब मेरी माँ के चाचा को, पोएटिस मतलब कवित्री की माँ के चाचा फ़ोटो ले रहे थे और कवित्री की माँ और उनकी चचेरी बहनें खड़ी थीं। तो आप कल्पना कर सकते हो, इमेजिन कर सकते हो कि वो कैसा होगा। तो लिखा है at the uncle with क्या विद द कैमरा, जो आ, चाचा थे, किस किसके चाचा? माँ के, माँ के चाचा फ़ोटो ले रहे थे और वो और उनकी दोनों चचेरी बहनें तो तीनों खड़ी थीं और अपने बाल से, मतलब बाल के बीच से, नॉर्मली लड़कियों के बाल लंबे होते हैं, देखते हो आप, वो बाल जब नहाते हैं या कुछ तालाब में नहाते हैं तो उनके बाल आगे आए थे, तो उस बाल थोड़े आगे थे, उनमें से वो मुस्कुरा रही थी। थ्रू देयर हेयर, अपने बालों से मुस्कुरा रही थी, मतलब बालों के आ, के बीच से मुस्कुरा रही थी बोल सकते हो। अ स्वीट फेस, एक बहुत ही अच्छा, स्वीट मतलब यहाँ प्यारा, बहुत ही अच्छा चेहरा। माय मदर्स, मेरी माँ का बहुत ही अच्छा चेहरा। That was before I was born, वो जो चेहरा था जो मेरी माँ का था वो क्या था, बहुत ही अच्छा था, बहुत प्यारा था। That was before I was born, और वो कब का था, मेरे पैदा होने से पहले। बहुत सिंपल सी बात है, जब माँ बारह तेरह साल की है तो कवित्री तो पैदा हुई नहीं होंगी। तो लिखा है, और वो जो चेहरा था माँ का, कवित्री बता रही है फ़ोटो को देखकर कि मेरी माँ बहुत प्यारी दिख रही है फ़ोटो में, और ये फ़ोटो थी मेरे पैदा होने से पहले। यहाँ तक क्लियर हो गया। And the sea which appears to have changed less, वो जो सी है मतलब जो सागर है, अर्थात वो लोग नहाने कहाँ गए थे, सागर में गए थे नहाने। Which appears to have changed less, वो ऐसा प्रतीत हो रहा है कि वो बहुत कम बदला है। यानी कि अभी भी जब मैं जाती हूँ, मान लो जो कवित्री हैं वो जब भी जब सागर की तरफ जाती हैं तो उनको लगभग वैसा ही समुद्र दिखता है जैसा उस फोटो में दिखता है। क्लियर हो गया। वही लिखा है and the sea which appears to have change less, change less मतलब कम बदला हुआ है, अपीयर मतलब प्रतीत होता है। तो जो सागर है वो प्रतीत होता है कि बहुत कम बदला हुआ है, जैसा फोटो में था लगभग वैसा अभी भी है। Wash their terribly transient feet, वो जो सागर है वो सागर क्या कर रहा है, वॉश कर रहा है, धो रहा है। Their terribly transient feet, transient मतलब कुछ समय के लिए और फीट मतलब पैर। तो वो जो पानी है, सिंपल लहर की बात हो रही है, कवित्री कह रही है जो, जो आ, वो समुद्र का पानी पैर पे आ, उन उन लोगों के लिए कुछ समय के आ रहा है और उनके पैर को धो रहा है। फिर समझाते हैं लास्ट की जो हम चार लाइन दोबारा रिपीट किए तो उसके आगे ऑल थ्री से फिर से पढ़ ले रहे हैं। All three stood still to smile through their hair, वो तीनों स्थिर खड़ी थी मुस्कुराने के लिए अपने बालों के बीच से, अर्थात अपने बालों को उनके आगे तो उनके चेहरे के आगे आ गए थे और वो उससे वो मुस्कुराए। किसके लिए? At the uncle with camera, uncle की तरफ मुस्कुराए, कैमरा जो अंकल कैमरा के साथ थे, मतलब जो चाचा कैमरा के साथ थे। A sweet face my mother's, मेरी माँ का, देखो जो मदर्स लिखा है आर के बाद एस लिखा है तो वो एपोस्ट्रॉफी होता है, इसका मतलब हिंदी में होता है का। तो अ स्वीट फेस, एक बहुत ही प्यारा चेहरा, माई मदर्स, मेरी माँ का। That was before I was born, और ये तब का था जब मेरी माँ, मतलब जब मैं पैदा नहीं हुई थी। लास्ट की दो लाइन, एंड द सी, और जो सागर था, which appears to have changed less, जो ऐसा प्रतीत हो रहा था कि वो बहुत कम बदला है, मतलब जैसा फोटो में दिख रहा है वैसा ही वो अभी भी लगभग है। Washed their terribly transient feet, वो उनके पैर को कुछ समय के लिए क्या कर रहा है, बहुत ही बहुत ही तेज़ी से, या यहाँ टेरेबली लिखा है यानी कि बहुत भयानक तरीके से वो लहर आ रही है और उनके पैर को धोते हुए चली जा रही है। यही इसका पूरा मतलब था। अब इसका हिंदी अनुवाद देखते हैं, चेक करते हैं हमारा लगभग कितना सही था। मैं इस, मैं इस फोटो से जान पाता हूँ, यहाँ फीमेल है तो यहाँ पाती होगा, गलती हो गया, यहाँ बुक में गलती हुआ, गल, पोएट में पाता लिखा है वहाँ पाती होगा। मैं इस फोटो से जान पाती हूँ कि उस समय कैसा प्रतीत होता था जब दो चचेरी बहनें मेरी माँ की एक एक बाह पकड़े हुए पानी में छपछपाती हुई गा रही थी। नॉर्मली पैडलिंग मतलब वही न, मैंने बोला ना, पैर जब आप तैरते हो वर्ड मीनिंग के समय, जब तैरते हो, जब पैर मारते हो उसको हम तो वही छपछपाना बोल सकते हो। गा रही थी ये तो ऐसे ऐड कर दिया गया है, जो पोएम है उसमें गाने का बात नहीं किया जा रहा है। तथा माँ वह बड़ी लड़की थी लगभग बारह वर्ष की, और माँ थी वो लगभग बारह वर्ष की थी। तथा वे तीनों स्थिर खड़ी हुई, कैमरा लिए खड़े चाचा की ओर देखकर अपने बालों में से मुस्कुरा रही थी। वही जो मैंने कहा बाल उनके आगे हो गए हुए तो बालों में से वो मुस्कुरा रही थी। मेरी माँ का चेहरा बहुत प्यारा था उस समय जब अभी मेरा जन्म भी नहीं हुआ था। तथा समुद्र जो लगता है बहुत कम बदला है, यानी कि जो फोटो में था वैसा ही अभी भी दिखता है। उनके अत्यधिक अल्पकालीन पैर धो रहा था, यानी कि जो उनके पैर थे उनको वो कुछ समय के लिए फटाक से, जैसे कुछ समय के लिए, अल्पकालीन मतलब होता है अल्प मतलब कुछ समय के लिए और कालीन मतलब समय, तो कुछ समय के लिए वो उसको धो रहा था। ठीक है, अल्प मतलब कुछ और कालीन मतलब समय, तो कुछ समय के लिए उसको धो रहा था। कौन? सागर। तो ये पहले, पहला आपका जो पार्ट है पोएम का वो हम डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट पार्ट में हम सेकंड और थर्ड, यानी कि अभी तो हमने बचपन का फोटो देखा है, अभी किसका बाकी है, यूथ का मतलब जवानी का, और ओल्ड एज यानी बुढ़ापे का जो पार्ट है वो अभी हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपका वीडियो अच्छी लगी तो उसको शेयर ज़रूर करें, ज़रूर शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, वीडियो को लाइक करें। अगर और भी आप GRAMMAR से रिलेटेड वीडियो चाहिए तो मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपको GRAMMAR से रिलेटेड भी वीडियो देता रहूँगा। इसी के साथ वीडियो को एंड कर रहे हैं। आपने ये वीडियो देखा इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much for watching this video.